हेलो फ्रेंड्स, मैं अंजना आपका स्वागत करती हूँ और मैं बोल रही हूँ ANJANA'S LIFESTYLE से। अब हमारे ब्रोकली में फ्रेंड्स छोटे-छोटे से ब्रोकली निकलने लगे हैं, दिखाती हूँ। देखिए अभी छोटे-छोटे से हैं। और ये हमारे मकोई के पौधे में देखिए कितने सारे मकोई निकल गए। इसके फल बहुत ही छोटे-छोटे होते हैं और खाने में जब ये पकेंगे तो काले जैसे हो जाते हैं, डार्क पर्पल, और खाने में बहुत ही मीठे होते हैं। अभी फूल भी बहुत सारे निकले हुए हैं और झब्बों में ये निकला हुआ है, देखिए झब्बों में निकला हुआ है। और टमाटर जैसे बिल्कुल छोटे-छोटे से इसके फल होते हैं। अब सरसों में भी फलियां आ गई है। मैं सरसों रख ली हूँ, ये पीले वाले सरसों जो हमारे बीज में काम आ जाएंगे, इसलिए मैं एक दो पौधे को रख लेती हूँ जो बीज हमारे अपने बीज हो जाएंगे। और थोड़ी सी harvesting फ्रेंड्स कर लेते हैं। सिंगरी तो हमारी जब आए तो सिंगरी थोड़ी सी आप ले ही ले सकते हैं, क्योंकि हमेशा सिंगरी कुछ ना कुछ निकलने वाला रहता है। जब भी harvesting करें तो सिंगरी तो होता ही है और सब्ज़ी भी बहुत टेस्टी होता है। सिंगरी जैसे हम भिंडी हार्वेस्ट करते हैं एक दिन के भी बाद, वैसे ही एक दिन बीच करके हम सिंगरी की harvesting करते हैं, क्योंकि सिंगरी बहुत सारे फल निकलते हैं सिंगरी में। और बिल्कुल लो मेंटेनेंस प्लांट है, इसमें कहीं कोई आपके कीड़े का भी अटैक नहीं होता है। फ्रेंड्स आप मेरे पौधे को देख रहे हैं, कोई कीड़े का अटैक नहीं होता है। और ये हमारे मिर्च भी अब पक गए हैं, तो ये तीन मिर्च पके हुए हैं, तो इनको मैं काट ले रही हूँ। और ये हमारे तीन मिर्च, और थोड़े से आज पत्ते वाले प्याज भी काट लेंगे, क्योंकि प्या-, पत्ते वाले प्याज के पकौड़े जो बनते हैं बहुत ही टेस्टी बनते हैं। अगर आप गार्डनिंग कर रहे हो तो पत्ते वाली प्याज ज़रूर लगाएं अपने गार्डन में, क्योंकि फ्रेश ताज़ी जो हम अपने गार्डन से ले जाते हैं और उसके पकौड़े बनाए, सब्जी बनाए सब, तो उसके टेस्ट फ्रेंड्स अलग होते हैं। और सबसे बड़ी बात तो यह होती है जो जब हमें मन हो, जो आज हमें ये पकौड़े बनाने हैं तो अब हम अपने गार्डन से जाते हैं और काट के ले आते हैं। हमें मार्केट की आशा नहीं होती है, जो मार्केट जाएंगे तो लाएंगे तब हम बनाएंगे। अपने गार्डन से जाइए, लाइए और बना के खाइए, बहुत ही मज़े आते हैं बनाने में।
और इतने सारे देखिए प्याज के पत्ते हो गए हमारे पकौड़े के लिए। और पकौड़े भी अच्छे होते हैं और इसको आप आलू का जो भुजिया बनाते हैं उसमें डाल दीजिएगा तो उसका भी टेस्ट अच्छा लगता है। आलू के भुजिया में हरे प्याज के पत्ते का फ़ोरन देके बहुत टेस्टी बनता है। और हमारे खाने में एक मूली होना चाहिए तो हम एक मूली भी अपने गार्डन से ले ले रहे हैं। बिल्कुल ताज़े ताज़े खाइए, बहुत ही टेस्टी लगेगा आपको ताज़े मूली। अपने गार्डन का मेहनत का फल जो होता है, मेहनत का फल से जब हम हार्वेस्ट करते हैं तो हमें बहुत खुशी मिलती है। और मेरी फ्रेंड्स, यही है आज की harvesting.